का प्रदेश के number one channel Zee Rajasthan पर मैं आपके साथ हार्दिक दवे। बजट पर लगातार चर्चा चल रही है। किस शहर के लिए, किस जिले के लिए क्या खास है इस बजट में, किस वर्ग के लिए क्या स्पेशल इस बार सरकार ने किया है, इन तमाम विषयों पर एक एक करके सिलसिलेवार हम बात कर रहे थे। थोड़ी देर पहले राज्यवर्धन सिंह राठौड़ हमारे साथ खुद जुड़े, उन्होंने बताया कि युवाओं के लिए खेल के क्षेत्र में क्या क्या खास है। मेरे साथ जोधपुर से मेरे सहयोगी राकेश इस वक्त जुड़ गए, सीधे राकेश का रुख करते हैं। राकेश, इस बार जितना बजट को मैं समझ पाया, पानी, बिजली और इंफ्रास्ट्रक्चर, ये तीन ऐसी सौगातें हैं जो खासतौर पर जोधपुर के लिए भजनलाल सरकार ने की हैं। ऐसे और कौन-कौन से तोहफे हैं जिनके बारे में आप बताना चाहते हैं हमारे दर्शकों को और जोधपुर वासियों को कि जोधपुर वालों के लिए इस बार बजट में ये स्पेशल है?
देखिए, बात पूरे बजट की की जाए तो ओवरऑल बजट को देखा जाए तो हर दृष्टिकोण से हर वर्ग को कुछ न कुछ मिला। लेकिन सबसे बड़ी बात अगर मैं जोधपुर की करूँ तो जोधपुर को पानी, बिजली और इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में बहुत कुछ मिला। और सबसे बड़ी बात है कि ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे जो है वो जोधपुर को भी मिला है। इसमें जोधपुर जयपुर और जयपुर फलोदी दोनों एक्सप्रेस हाईवे कहीं ना कहीं जोधपुर को लाभान्वित करेंगे और आने वाले टाइम में निश्चित रूप से जोधपुर में ये बड़ी सौगात रहेगी। लेकिन सबसे बड़ी बात थी यहाँ नाइट टूरिज्म को लेकर भी बात कर रहे थे कि नाइट टूरिज्म जोधपुर में होना चाहिए क्योंकि वो हो नहीं रहा था। तो इसमें कहीं ना कहीं जो नई नीति बनाने की बात की गई है डेस्टिनेशन वेडिंग की, तो उसमें कहीं ना कहीं लाभ मिलेगा। कुछ लोग हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करते हैं कि जोधपुर को क्या मिला, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में तो बहुत कुछ मिला, लेकिन जिस तरीके से रोजगार के दृष्टिकोण से बात करें, हैंडीक्राफ्ट के तरीके से बात करें, तो जोधपुर को क्या कुछ मिला इस बजट में आपको?
जोधपुर को सबसे बड़ी सौगात इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं मैं आपको, तो एक तो जो रिको से एक किलोमीटर दूर एरिया में जो एनओसी लेने की ज़रूरत थी वो बिल्कुल अब ज़रूरत नहीं है। तो एक किलोमीटर के बाद जो भी रिको के अलावा एरिया है उसमें एनओसी नहीं लेनी पड़ेगी और उसको कन्वर्जन वो करा सकता है। दूसरा, स्किल डेवलपमेंट में जो बात करें कि डेढ़ लाख बच्चों को स्किल डेवलपमेंट का जो सिखाया जाएगा वो इंडस्ट्री को बहुत इसमें बेनिफिट मिलेगा। और जो अभी आप बात कर रहे हैं कि ये एक्सप्रेस हाईवे जो बन रहे हैं दोनों।
राकेश, आपके पास लौट कर आऊंगा। जोधपुर को क्या क्या खास मिला इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ देवेंद्र, मेरे सहयोगी भरतपुर से जुड़ गए हैं। देवेंद्र, कर्मशिला सेंटर की चर्चा हर तरफ हो रही है, गर्ल्स सैनिक स्कूल की चर्चा हर तरफ हो रही है, भरतपुर में इलेक्ट्रिक बसें चलने वाली हैं। क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं मिस कर रहा हूं? आप मुझे एड ऑन कीजिए कि भरतपुर के लिए क्या क्या खास है इन तीन चार चीजों के अलावा।